आइए भक्तों, श्रवण करें Vat Savitri Vrat Katha. वट वृक्ष का पूजन और savitri Satyavan की कथा का स्मरण करने के कारण ही यह व्रत वट सावित्री के नाम से प्रसिद्ध हुआ। savitri भारतीय संस्कृति में ऐतिहासिक चरित्र माना जाता है। savitri का अर्थ वेद माता गायत्री और सरस्वती भी होता है। savitri का जन्म भी विशिष्ट परिस्थितियों में हुआ था। कहते हैं कि भद्र देश में अश्वपति नाम का राजा राज्य करता था। इस राजा की कोई संतान नहीं थी। एक बार उसने बड़े बड़े पंडितों को बुलाकर कहा कि मुझे संतान नहीं हुई है, इसलिए आप मुझे ऐसा कोई उपाय बताइए जिससे मुझे संतान सुख की प्राप्ति हो। पंडित बोले, हे राजन, आपकी कुंडली में एक पुत्री योग है जो कि बारह वर्ष की आयु में विधवा हो जाएगी। राजा ने कहा, क्या मेरा नाम नहीं रहेगा? राजा ने बहुत यज्ञ हवन आदि करवाए। यज्ञ व होम कराने से राजा की पत्नी गर्भवती हो गई। तो पंडितों ने फिर कहा कि जिस दिन यह बारह वर्ष की हो जाएगी उसी दिन इसके विधवा होने का योग होगा। पंडितों ने राजा को सलाह दी कि आप अपनी बेटी से पार्वती जी की और बड़ सायत अमावस्या की पूजा नियमित रूप से कराना। राजा को कन्या की प्राप्ति हुई और उसने कन्या का नाम savitri रखा। savitri बड़ी हुई तब उसका विवाह Satyavan से करवा दिया गया। savitri के सास ससुर अंधे थे तो वह उनकी बहुत सेवा करती थी। Satyavan जंगल में लकड़ियां तोड़कर लाया करता था। savitri को पता था कि जिस दिन वह बारह साल की होगी उस दिन उसके पति की मृत्यु निश्चित है। जिस दिन वह बारह वर्ष की हुई उस दिन पति से हाथ जोड़कर बोली कि आज मैं भी आपके साथ चलूंगी। Satyavan ने कहा, यदि तू मेरे साथ चलेगी तो मेरे अंधे माँ बाप की सेवा कौन करेगा? अगर वह कहेंगे तो मैं तुझे साथ ले चलूँगा। फिर savitri अपने सास ससुर के पास आई और बोली, यदि आप कहें तो आज मैं जंगल देखने चली जाऊं। उसके सास ससुर ने जाने की इजाज़त दे दी। जंगल में जाने के बाद savitri लकड़ी काटने लगी और Satyavan पेड़ की छाया में सो गया।
उस पेड़ में सांप रहता था और उसने Satyavan को डस लिया। savitri मृत Satyavan को देखकर उसका सिर गोदी में रखकर रोने लगी। महादेव जी और पार्वती जी वहां से गुजर रहे थे। उनकी नज़र जब savitri पर पड़ी तब पूछा कि पुत्री रो क्यों रही है? savitri ने रोते हुए उनके पैर पकड़ लिए और बोली, हे भगवान, आप मेरे पति को जीवित कर दो। वह बोले कि आज बड़सायत अमावस का दिन है, तुम उसकी पूजा करोगी तो तुम्हारा पति जिंदा हो जाएगा। यह सुनकर savitri ने बड़े ही प्रेम भाव से बड़ की पूजा की। बड़ के पत्तों के गहने बनाकर पहने तो वह पत्ते हीरे और मोती में बदल गए। कुछ ही समय में धर्मराज का दूत आ गया और Satyavan को ले जाने लगा। savitri ने उसके पैर पकड़ लिए। धर्मराज बोले कि तू वरदान मांग। savitri ने कहा कि मेरे माँ पिता के पुत्र नहीं हैं, वह पुत्रवान हो जाएं। धर्मराज बोले, सत्य वचन हो जाएगा। फिर बोली, मेरे सास ससुर अंधे हैं, उनके नेत्रों में प्रकाश भर दो। धर्मराज ने तथास्तु कहा, लेकिन savitri ने धर्मराज का पीछा नहीं छोड़ा। धर्मराज ने कहा कि अब तुझे और क्या चाहिए? savitri ने कहा, मुझे सौ पुत्र हो जाएं। धर्मराज बोले, तथास्तु, और फिर Satyavan को ले जाने लगे। तब savitri ने कहा कि हे महाराज, आप मेरे पति को ले जाएंगे तो पुत्र कहाँ से होंगे? धर्मराज ने कहा कि हे सती, तुझे सुहाग सुख नहीं था, लेकिन बड़सायत अमावस करने से और पार्वती जी की पूजा करने से तेरा पति जीवित हो जाएगा। उसके बाद ढिंढोरा पिटवा दिया गया कि जब जेठ मास की अमावस्या आएगी तब सभी बड़ के पेड़ की पूजा करना और बड़ के पत्तों का गहना बनाकर पहनना और बायना निकालना। कहानी के अंत में कहना है कि हे महाराज, जैसे बड़सायत अमावस ने savitri को सुहाग दिया, उसी प्रकार सबको देना। जो भी इस कहानी को सुने या सुनाए उसकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करना। बड़सायत अमावस को ही वट सावित्री, वट अमावस अथवा बड़ अमावस भी कहा जाता है।